अस्सेलामू अलेकुम इस वीडियो में आपके लिए और तीन भैतरीन अपॉर्चुनिटीज लेकर आया हूँ इसमें से एक अपॉर्चुनिटी वोग फ्रॉम होम रहेगी और दू अपॉर्चुनिटीज वोग फ्रॉम आफिसर रहेगी वीडियो पूरा जरूर देखे, स्क्रीन शेयर करकर आपके साथ सारी डीटेल शेयर करूँगा पहले तो आप प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको कुछ भी डाउट है रिलेटेट तो जॉब कॉमेंट बिलो मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को जरूर से प्रेस कीज़े ताकि आपको ये अपडेट मिस न करें फोर्स हम डिसकस करेंगे आई बेम हैर कर रहे हैं फाइनस एन एड्मिनिस्ट्रेशन डेलिवरी फर करनाटका बैंगलोर लोकीशन और इस वर्क फ्रॉम हम डिरिंग पैंडेमिक क्वालिफिकेशन की बात करें एनी ग्रैजवेट यहां पर अपलाई कर सकते हैं 2019 से लेकर 21 पास्ट आउट आपके पास सारे डोकुमेंट्स इन हैंड होने मानिटरी है यहां पर आपका experience 0 से लेकर एक साल के बीच होना चाहिए into finance या फिर accounting ठीक है अगर आपको previous experience into finance या फिर accounting यहां पर आपके लिए advantage रहेगा यहां पर आपको Microsoft के applications की अच्छी खासी knowledge होनी चाहिए यहां पर apply करने का link description box में ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं सारा job description है सारा job description पढ़िए आप job description के हिसाब से आपका CV अपडेट कीजिए PDF format में 2MB या फिर less than 2MB फिर apply कीजिए link है description box में अगर आप Bangalore में रहते हो फिर यह opportunity आपके लिए है Now coming to the second opening Design tech hire कर रहें CIE analyst hypermesh for Hyderabad and Delhi location के लिए यहां पर आपको ready रहना है relocate होने के लिए ठीक है qualification की बात करें यहां पर यहां आर करें BE, B-Tech, ME, M-Tech branches की बात करें Automobile, Production, Industrial, Mechanical, Candidate यहां पर apply कर सकते हैं 2020 passed out only 21, 22, 19 के passed out candidate यहां पर apply नहीं कर सकते हैं Job description Mechanical Engineer with experience in hypermesh the candidate must be familiar in shell mesh sheet metal and plastic part for durability and crash meshing requirement and solid mesh, tetra and hexa mesh the candidate having experience in analysis linear analysis is an added advantage work independently यहां पर देखीजिए as of now यह hire कर रहे है internship base के लिए अगर आप यहां पर अच्छे से काम करोगे तो यहां पर आपका काम extend हो सकता है permanent base पर नहीं कर रहे हैं temporary basis पर आपको hire कर रहे हैं अगर आप अच्छे से यहां पर काम करोगे तो यहां पर आपको आपका काम extend हो सकता है यहां पर apply करने का link है description box में यहां पर आप देख सकते हैं सारी details है यहां पर HR का email ID भी है आप HR की email ID पर अपना CV सेंड कर सकते हैं पर आपकी पर अप्लाइ कर कर अपना interviews कर दिवू कर सकते है अपर कर में आपका है अ पर आपको कर सकते है Gliko services है करें Apparentise और Trainee for Hyderabad location यहां पर आप यहां पर करें fresh works qualification कि बात करें यहां पर आपकी हार करें ITI fit or Mechanist Mechanical, Electronics जा धाँ थिखाने है यहाँ पर आप देख सकते हैं सारा job description है नीचे walk-in address भी है यहाँ पर walk-in हो रहा है डेली दस बज़े से लेकर तीन बज़े तक ठीक है अगर आप walk-in नहीं करना चाहते हैं यहाँ पर HR का contact number है आप HR को contact करकर या फिर नौकली पर apply करकर अपना इंटर्व्यू कर सकते हैं इस व यहाँ पर आप टाप